Hello everyone, welcome to Study Scan. Study Scan में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो आज हम लोग न्यूटन के फर्स्ट लॉ के बारे में पढ़ने वाले हैं। जैसा कि हमें पता है कि न्यूटन के कितने तीन लॉ हैं, तो तीनों को हम अलग-अलग लेक्चर्स में पढ़ेंगे ताकि अच्छे से और बहुत अच्छे से समझ में आए। तो इसमें मैं विद एक्सप्लेनेशन, विद एग्जांपल एक एक चीज़ न्यूटन फर्स्ट लॉ के बारे में समझाने वाला हूँ। तो आइए शुरू करते हैं न्यूटन फर्स्ट लॉ क्या होता है। तो न्यूटन फर्स्ट लॉ, न्यूटन ने एक लॉ दिया था और उस लॉ में उसने ये कहा था कि कोई भी ऑब्जेक्ट हो, एवरी ऑब्जेक्ट, चाहे पत्थर हो, चाहे इंसान हो, चाहे गाड़ी हो, चाहे पंछी हो, कुछ भी हो, लिविंग थिंग हो, नॉन लिविंग थिंग हो, कुछ भी हो, तब तक वो स्टेट ऑफ रेस्ट में रहेगा। रेस्ट मतलब समझते हैं ना, उसकी पोजीशन चेंज नहीं हो रही है, एक ही जगह पे टिका हुआ है, ठीक है। या फिर वो मोशन में रहेगा, यूनिफॉर्म मोशन में रहेगा, जब तक कि, जब तक कि उस पर कोई हम बाहरी फोर्स ना लगा दें। कोई भी ऑब्जेक्ट है, मैं ही हूँ, तब तक मैं बैठा रहूँगा जब तक कि मेरे पे कोई बाहरी फोर्स ना लगे, और मैं तब जाके उठूँगा, ठीक है, या फिर घूमने लगूंगा। या फिर मैं अगर दौड़ रहा हूँ तो तब तक मैं दौड़ता रहूँगा, तब तक मैं नहीं रुकूंगा जब तक भी मेरे पे कोई बाहरी फोर्स ना लग जाए, समझे। तो ये तो था हमारा न्यूटन फर्स्ट लॉ का एक्सप्लेनेशन। और एक चीज़ और मैं बता दूं इसमें कि न्यूटन फर्स्ट लॉ को जो है law of inertia भी कहते हैं। क्या कहते हैं न्यूटन फर्स्ट लॉ को? law of inertia, ठीक है। क्या कहते हैं न्यूटन फर्स्ट लॉ को? Law of inertia. Inertia मतलब क्या होता है? तो इनर्शिया बेसिकली एक टेंडेंसी है जिसके कारण, मास के कारण, जिसका ज़्यादा मास होगा उसका ज़्यादा इनर्शिया होती है, जिसके कम मास होगा उसका कम मास होता है, सॉरी कम इनर्शिया होता है। तो इनर्शिया है क्या? इनर्शिया बेसिकली एक टेंडेंसी है जिससे कि, जैसे कि मान लीजिए कोई गाड़ी चल रही है, ठीक है, तो तब तक चलती रहेगी जब तक कि उस पर कोई भारी फोर्स ना लगे, मतलब ब्रेक ना लगाए, तब तक नहीं रुकेगी वो, ठीक है। तो इनर्शिया ये कहता है कि वो टेंडेंसी है जिससे कि हम किसी भी चीज़ का मोशन या फिर स्टेट चेंज कर सकते हैं। अगर मोशन में है तो उसको रेस्ट में ला सकते हैं, रेस्ट में है तो उसको मोशन में कर सकते हैं। मतलब इनर्शिया पे डिपेंड करता है कि उसको कैसे हम कितना फोर्स लगाना है, वो उस पर डिपेंड करता है, ठीक है। इसको हम एक और अच्छे से एक बार देख लेते हैं, आपको अगर समझ में नहीं आया दोबारा समझ लीजिए कि कोई भी ऑब्जेक्ट मोशन में रहेगा, ठीक है, या मोशन चेंज नहीं करेगा जब तक कि उस पर अनबैलेंस्ड फोर्स ना लगे। तो अनबैलेंस्ड फोर्स क्या होता है? हमारे पास दो प्रकार के फोर्स होते हैं, अनबैलेंस्ड और बैलेंस्ड। बैलेंस्ड मतलब क्या है? तो बैलेंस्ड मतलब है यार कि दोनों तरफ से बराबर बराबर फोर्स लग रही है। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे अनबैलेंस्ड मैं आपको दिखाता हूँ पहले। अनबैलेंस्ड में आप देख सकते हैं ना, यहाँ पे इधर से पचास न्यूटन का फोर्स लगा के ये मोटा आदमी है, भारी है, ठीक है, बॉडी बिल्डर है, ये खींच रहा है, ये पतला है, थोड़ा तीस न्यूटन ही फोर्स लगा पा रहा है, ठीक है। तो कौन ज़्यादा खींच लेगा? ये खींच लेगा ना, पचास न्यूटन वाला खींच लेगा इसको, छोटे पतले वाले को। तो अनबैलेंस्ड हो गया। अनबैलेंस्ड मतलब समझ गए ना, एक तरफ ज़्यादा तो एक तरफ कम, ठीक है, ये हमारा अनबैलेंस्ड। और बैलेंस्ड फोर्स में क्या है हमारा, जैसे देखिए इधर से भी एक आदमी धक्का मार रहा है इसको, ठीक है, इसमें आप देख सकते हैं कि इधर से भी एक आदमी इसको धक्का मार रहा है, इधर से भी एक आदमी इसको धक्का मार रहा है, और दोनों जो है वो पचास पचास किलो के हैं, सेम सेम फोर्स लगा रहे हैं, दोनों एक जैसे ही हैं, जुड़वे हैं एकदम। तो क्या होगा, हिलेगा नहीं। देखिए क्या कह रहा है, why this box is not moving.
ये भी कह रहा है यार क्यों नहीं मूव हो रही, इनको समझ में नहीं आ रहा है, इनको फिजिक्स नहीं पता, इसलिए इनको समझ में नहीं आ रहा कि भाई इधर से ही पचास का फोर्स लग रहा है, इधर से ही पचास का फोर्स लग रहा है, तो कैसे मूव करेगा यार, मूव कर नहीं सकता, ठीक है। तो ये तो होता है हमारा बैलेंस्ड फोर्स और ये हमारा अनबैलेंस्ड फोर्स दिखाई दिया आपको। या फिर अनबैलेंस्ड इसमें देख लीजिए बॉक्स में क्या है कि एक ही तरफ से दोनों ढकेले जा रहे हैं, एक ही तरफ से दोनों ढकेले जा रहे हैं, इस तरफ कुछ है ही नहीं, तो क्या है बॉक्स आगे बढ़ जाएगा, है ना। तो यही है हमारा अनबैलेंस्ड फोर्स। तो इसमें इस लॉ में यही कहता है कि जब तक उस पर कोई अनबैलेंस्ड फोर्स ना लगे, ठीक है, तो उसका मोशन चेंज नहीं होगा, ठीक है। अगर कोई बॉडी रेस्ट में है, जो पहले बताया था, तो रेस्ट में ही रहेगा। अगर कोई बॉडी मोशन में है तो वो क्या है, मोशन में ही रहेगा, सेम वेलोसिटी से घूम करेगा जब तक कि उस पर कोई बाहरी फोर्स ना लग जाए। तो इसी को हम क्या कहते हैं, first law of motion या law of inertia, ठीक है। अब देखिए जिसका ज़्यादा मास होगा उसका ज़्यादा इनर्शिया होगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि यार जिसका ज़्यादा मास होगा, जैसे तीन सौ किलो का पत्थर है ये, तो इसको ढकेलने के लिए हमें ज़्यादा फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा ना। तो इनर्शिया है क्या बेसिकली, एक टेंडेंसी है जो ये बताता है कि मतलब किसी भी ऑब्जेक्ट को मूव कराने के लिए या फिर रेस्ट में लाने के लिए कितना हमें एक्सटर्नल फोर्स अप्लाई करना पड़ेगा, ठीक है। ये देखिए हल्का है तीस किलो का, ये, ये जल्दी मतलब मूव कर जाएगा तो इसका कम इनर्शिया होगा और इसमें ज़्यादा इनर्शिया होगा। तो इससे आप एक चीज़ लगा सकते हैं कि inertia is directly proportional to mass, समझ गए ना। मास, मास जिसका ज़्यादा होगा उसका इनर्शिया भी ज़्यादा होगा, मास जिसका कम होगा उसका इनर्शिया भी कम होगा, ठीक है। तो आइए अब आगे बढ़ते हैं, आपको एग्जाम्पल्स दिखाता हूँ मैं आपको, ठीक है, सॉरी केसेस दिखाता हूँ क्या होते हैं। तो अनबैलेंस्ड का दिखा दिया था ना, अनबैलेंस्ड में जैसे देखिए यही है, ये पंछी है, पंछी का जो उड़ने के लिए जो वो चाहिए था एयर फ्रिक्शन, वो सोलह न्यूटन का है, ठीक है। एयर कोई मतलब पंछी जो उड़ती है तो क्या करती है, हवा को चीर के ही तो उड़ती है, है ना, हवा को चीरती है। जैसे हम पानी में तैरते हैं तो कैसे तैरते हैं, पानी को चीर के ही तो तैरते हैं, ठीक है। तो वैसे ही है, लेकिन नीचे का जो फोर्स लग रहा है उसे जो नीचे फोर्स लगा ग्रेविटेशनल, जो ग्रेविटेशनल पृथ्वी जो फोर्स लगा के खींच रही है वो पच्चीस न्यूटन है। तो क्या होगा, ये पंछी तभी तो गिर रही है, क्यों? क्योंकि इधर का फोर्स ज़्यादा है, अनबैलेंस हो गया ना, समझ रहे हैं ना। जैसे इधर देखिए इसमें तीन न्यूटन लग रहा है, इधर चार चार आठ न्यूटन लग रहा है, तो गाड़ी किधर चलेगी, इधर की चल जाएगी, समझ रहे हैं ना, क्योंकि इधर क्या है आठ न्यूटन का फोर्स लग रहा है। इसे देखिए रॉकेट है, रॉकेट ऊपर लॉन्च हो रहा है, ठीक है। कब लॉन्च होगा, जब ऊपर का फोर्स ज़्यादा होगा, है ना, तभी तो ऊपर जाएगा, वरना तो नीचे में रहेगा। देखिए नीचे सौ न्यूटन का है, ऊपर तीन सौ न्यूटन का है, तभी क्या हो गया, ये ऊपर रॉकेट लॉन्च हो गया, ठीक है। आइए अब आगे बढ़ते हैं। अनबैलेंस्ड फोर्स बता दिया था, देख सकते हैं आप, एक ही तरफ से फोर्स लगाना ज़्यादा, एक तरफ कम लगाना, ठीक है। बैलेंस्ड फोर्स मतलब दोनों तरफ से बराबर बराबर, ठीक है, तो ये बैलेंस्ड हो गए, ठीक है। अब देखिए, अब जो हम मैं बता रहा था कि कोई भी ऑब्जेक्ट तब तक मोशन में रहेगा, चलता रहेगा, मोशन मतलब समझते हैं ना, पोजीशन चेंज होता रहेगा जब तक कि उस पर कोई बाहरी फोर्स ना लगे। जैसे ये दो दोनों लड़के हैं, ये दोनों जा रहे हैं, अब ये इसको कह रहा है रुकने के लिए, ये बंदा इसको कह रहा है भाई रुक जा, आगे वाले को, काले वाले को, रुक जा भाई रुक जा, लेकिन ये रुक नहीं रहा। क्यों रुके, कैसे रुकेगा, ब्रेक नहीं लगा रहा, तो एक्सटर्नल फोर्स नहीं लगा रहा, तो क्या हुआ, यहाँ देखिए ये ब्रेकर है ना, इस पर जब तक नहीं, तो इस पर क्या होता है, ये आगे जाके इस पर टकरा जाता है तो ये रुक जाता है। क्यों?
समझ रहे होंगे क्यों? क्यों? क्योंकि यार वो हो जाता ना, एक्सटर्नल फोर्स लग गया ना, इसने बैरियर जो है इसने एक्सटर्नल फोर्स लगा दिया एक तरीके से, तो ये क्या हुआ, रुक गया, समझ रहे हैं ना। तो बस यही है हमारा अनबैलेंस्ड फोर्स का और फर्स्ट लॉ का जो भी फिनोमिनन है या फिर जो भी है, ठीक है। जैसे कार है, एक कार है हमारी, क्या है, है ना, मोशन में है। जब तक मोशन में रहेगा, जब तक इसमें बैठा ड्राइवर इस पर ब्रेक ना लगा दे तब तक रहेगा ना मोशन में, तो ब्रेक लगाना पड़ेगा इसको। तो क्या होता है, इसने क्या हुआ, या तो ब्रेक लगा दे या तो कुछ एक्सटर्नल फोर्स ही चाहिए ना इसको, मीडियम कुछ की रुके। तो ये देखिए रेड लाइट आ गया, रेड लाइट आ गया तो गाड़ी तो रोकना ही पड़ेगा भाई, वरना चालान देना, चालान देना पड़ेगा, है ना। तो ये क्या है, इसने ब्रेक्स लगा लिया, क्यों? क्योंकि रेड लाइट है, इसके नियमों का उल्लंघन नहीं कर सकता। तो ब्रेक क्या है एक तरीके से, यहाँ पे ब्रेक है हमारा एक्सटर्नल फोर्स, ठीक है। तो एक्सटर्नल फोर्स लगाया, गाड़ी क्या हुई, रुक गई, ठीक है। अब मैं इसका आपको एग्जाम्पल बताता हूँ, दो तीन इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं कि बताइए ये क्यों हो रहा है। तो आपको डायरेक्ट लिख देना है due to Newton first law of motion. क्या लिख देना है, due to Newton first law of motion. अच्छा हो क्या कह रहा है, तो आप देखिए, जब भी हम कोई गाड़ी में या ट्रेन में बैठे रहते हैं, किसी गाड़ी में या किसी ट्रेन में बैठते हैं हम, और अचानक से गाड़ी रुक जाती है तो हम आगे की तरफ झटका नहीं लग जाता। जैसे ट्रेन में मान लीजिए बैठे हुए हैं हम, ठीक है, और अचानक से ट्रेन के आगे बढ़ी तो हम आगे हो जाते हैं, है ना। अचानक से अगर ब्रेक मारा, ट्रेन रुकी, गाड़ी रुकी, तो हम थोड़ा सा आगे हो जाते हैं। क्यों हो जाते हैं? क्योंकि हम जो सीट पे बैठे हुए हैं वो क्या है, रेस्ट में है, हम रेस्ट में बैठे हुए हैं। और कोई भी, मैंने बताया था कि अगर कोई रेस्ट में होगा तो रेस्ट में ही रहना चाहेगा जब तक कि उस पर कोई भारी फोर्स ना लगे। तो क्या हुआ, भारी फोर्स लगा। अब रेस्ट से क्या है, गाड़ी जो थी वो मोशन में थी, गाड़ी क्या थी, गाड़ी तो मोशन में थी, लेकिन हम क्या थे, रेस्ट में थे। और गाड़ी क्या हो गई, अब ब्रेक मारा तो गाड़ी रुक गई, वो रेस्ट में आ गई, और हम क्या हुआ, मोशन में आ गए। समझ रहे हैं ना क्यों? क्योंकि उस पर एक्सटर्नल फोर्स लगा। दूसरा है, पत्ते जो है पेड़ से झड़ते हैं कब, जब क्या बोलते हैं आप, कोई डंडा लेके उसको मारिए, ठीक है, ये पेड़ पे क्या है, पेड़ के पत्तों पे कोई डंडा लेके मारिए तो क्या होगा, क्या होगा, पत्ते झड़ जाएंगे। क्यों झड़ेंगे? क्योंकि हम उस पर एक्सटर्नल फोर्स लगा रहे हैं, पत्ता रुका हुआ है लेकिन हम डंडे से मार मार के। वैसा एग्जाम्पल इसमें है डस्ट फ्रॉम मैट्स, कोई चटाई है, चटाई से क्या है, हमें धूल निकालनी है तो क्या करते हैं, हम डंडे से मारते हैं। क्यों मारते हैं? क्योंकि उस पर जो धूल चिपकी हुई है वो रेस्ट में है, वो स्थिर है, वो रुकी हुई है। तो उसको अस्थिर करने के लिए, उसको घुमाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, फोर्स लगाना पड़ेगा, एक्सटर्नल फोर्स, जो कि कहाँ से लगेगा, कोई डंडा हम मारेंगे उससे, चटाई पे मारते हैं तो धूल सारी निकल जाती है। क्यों? क्योंकि एक्सटर्नल फोर्स लगा तो रेस्ट से अब मोशन में आना पड़ेगा, क्योंकि यही नियम ही है। एक चीज़ और है, जैसे बॉलर क्रिकेट में देखा होगा आपने, बॉलर को अगर बॉल तेज़ फेंकनी होती है तो दौड़ के आता है, या फिर हम जब लॉन्ग जंप करते हैं या हाई जंप करते हैं तो हम थोड़ा रनअप लेके आते हैं। क्यों रनअप लेके आते हैं? ताकि उससे क्या होता है, हमारा जो मोशन है ना, मोशन, क्योंकि दौड़ना है, छलांग तो लगाना है, तो मोशन हमारा कैरी ऑन रह सके, ठीक है। तो ये था हमारा Newton first law of motion. अगर आपको समझ में आया हो तो इसे लाइक शेयर सब्सक्राइब कीजिए।